Finally guys fatal dark queen tower आ चुका है और मुझे लगा नहीं था कि इतनी जल्दी आएगा, बट बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में बताया कि बहुत जल्दी आ रहा है भाई, दो या तीन दिन बाद ही आ जाएगा, और ये फाइनली आ चुका है। तो यहाँ पे गाइज इनबॉक्स के अंदर आप चेकआउट कर सकते हैं, एक मैसेज आया हुआ है, the fatal dark queen tower has begun, think you have got what it takes, conquer the tower to collect diamond M K eleven night wolf, M K eleven Jade, Ravenous Mileena और circle of shadow Kitana, as well as an epic tower equipment card, play now. तो इस टावर को अगर आप कंप्लीट करते हैं गाइस तो आपको एम के इलेवन नाइट वुल्फ मिलेगा, जो कि बहुत ही कमाल की बात है। मुझे लगा नहीं था कि वो एम के इलेवन नाइट वुल्फ को टावर के अंदर डालेंगे, बट उन्होंने डाल दिया और ये देखकर गाइस मैं काफी ज्यादा सरप्राइज हूँ। तो चलिए गाइस अब इस टावर के अंदर चलते हैं, एक बार टावर रिवॉर्ड्स को चेकआउट कर लेते हैं। M K eleven Jade, circle of shadow Kitana, Ravenous Mileena और M K eleven night wolf. तो जैसा कि इनबॉक्स में लिखा हुआ था वो सारे कार्ड है यहाँ पर, और एक इपिक इक्विपमेंट कार्ड। और बॉस फाइट के अंदर आपका ये तो नॉर्मल है, ये भी नॉर्मल है। हाँ, लेवल 80 पे आपको मिलता है रैंडम डार्क क्वीन रेयर और अनकॉमन कार्ड। तो पहले गाइस फेटल टावर के अंदर रेयर मिलने के कोई भी चांसेस नहीं थे, बट अभी उन्होंने रेयर कार्ड भी डाला है, ये एक अच्छी शुरुआत है। 100 पे एक डायमंड कार्ड, इसके बाद 120 पे भी कुछ नहीं है, 140 पे भी ज़्यादा कुछ है नहीं, 160 पे random dark queen tower rare equipment card. तो 160 पे हमें एक परमानेंट रेयर कार्ड मिलेगा गाइज। तो ये काफ़ी अच्छा चेंज हुआ है गाइज, हमें एक और रेयर मिलेगा और ये कंफर्म है कि 160 अगर आप कंप्लीट करते हैं तो आपको एक और रेयर मिलेगा। इसके बाद 180 पे एक रैंडम डायमंड और गोल्ड कार्ड। तो गाइज हमें एक डायमंड कार्ड भी मिल सकता है 180 में, तो ये एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। और 200 में तो पता है हमें क्या मिलेगा। और स्टैंडर्ड पार्टिसिपेशन के अंदर तो वही है सेम सब कुछ। अच्छा, सोल आपको 15 से लेकर 80 तक मिल सकता है। तो एक बार गाइस जल्दी से हम एक बैटल खेल लेते हैं। तो पहले एक टीम को सिलेक्ट कर लेते हैं। हाँ ये रहा, तो लेट्स do this. वैसे कोई भी रेयर इक्विपमेंट कार्ड मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम है, बट ट्राई करके देख लेते हैं, अगर कुछ मिल जाता है तो अच्छा है, नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं। तो अभी के बैटल्स तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ने वाले हैं ये बैटल बहुत ही ज़्यादा हार्ड होंगे। और 100 के बाद के जितने भी बैटल्स हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होने वाले हैं। हालांकि आप इमॉर्टल बन सकते हैं अगर आपके पास इडीनियन पाई और शैडो सैस है तो, अगर नहीं है तो थोड़ा मुश्किल है आपके लिए। अच्छा, एक गोल्ड कार्ड मिला तो ये अच्छा है। एक और बैटल खेल के देख लेता है, क्या पता कोई रेयर या एपिक मिल जाए। वैसे मुझे लगा नहीं था कि कोई गोल्ड कार्ड मिलेगा पहले बैटल से। इस बैटल में देख लेते हैं कुछ मिलता है या नहीं मिलता।
अभी लुकैंग को काउंटर करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, हमको डिवोरा काउंटर कर रही है। गाइज अगर आपको ये एरोन ब्लैक नजर आता है स्टोर के अंदर तो इसे खरीद लीजिएगा, ये बहुत ही अच्छा कार्ड है। और भी बहुत सारे गोल्ड कार्ड है जिन्हें खरीदना चाहिए आपको स्टोर के अंदर। उस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है टॉप टेन गोल्ड कार्ड्स जो आपको स्टोर से बाय करने चाहिए। उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं।
You overestimate your skill.
और इसके बदले हमें मिलता है गोल्ड। तो ऐसा लगता है गाइस कि मुझे गलती से गोल्ड कार्ड मिल गया था। ठीक है गाइस, अब मैं और बैटल्स वैसे भी खेलने वाला हूँ नहीं, हम बस ये देखना चाहते थे कि हमको कुछ मिलता है या नहीं मिलता, और हमको कुछ नहीं मिला तो कोई बात नहीं। तो गाइस मुझे पता है कि बिगनर्स के ऊपर आप कुछ वीडियोस देखना चाहते हैं, बट एक्चुअली मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊँ, क्योंकि टॉप टेन गोल्ड कार्ड्स के ऊपर मैंने वीडियो बना दी है कि कौन से कार्ड आपको मैक्स आउट करने चाहिए। एज ए बिगिनर शुरू के चार पाँच महीने आपको क्या करना चाहिए उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना दिया है। आप हर दिन 500 टू 600 सोल्स कैसे कलेक्ट कर सकते हैं उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दिया है। FACTION WAR स्टोर के अंदर आपको क्या खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दिया। तो एक्चुअली मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि मैं किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊँ। वैसे कुछ लोग चाहते हैं कि मैं इक्विपमेंट्स के ऊपर वीडियो बनाऊं, तो उसके ऊपर मैं गाइज मैं एक वीडियो बना चुका हूं कि कौन से इक्विपमेंट्स मैं बहुत ही ज़्यादा यूज़ करता हूं, नहीं यूज़ करता। बट इक्विपमेंट्स को ऑब्टेन करना काफ़ी ज़्यादा रैंडम है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताता हूं कि शाहरुख खान का हेलमेट बहुत ही अच्छा इक्विपमेंट है, बट उस इक्विपमेंट को हासिल करने में आपको दस महीने लग जाएंगे, तो फ़ायदा क्या उस इक्विपमेंट का नाम बता के। अगर मैं आपको बोलता हूँ रिवॉल्वर्स बहुत ही अच्छा इक्विपमेंट है, आपको क्रिटिकल हिट चांस देता है, प्लस अनब्लॉकेबल चांस देता है, पर उसे मैक्स आउट करना एकदम रैंडम है। आपको बस इक्विपमेंट पैक को ओपन करते रहना है, करते रहना है, करते रहना है। और सत्तर हज़ार अगर आप कॉइन्स स्पेंड करेंगे एक बार तो बस आपको तीन इक्विपमेंट्स मिलेंगे। तो इक्विपमेंट्स के ऊपर फिर से वीडियो बनाने का कोई लॉजिक नहीं बनता, क्योंकि अगर मैं आपको बोलता हूँ गाइस कि आपको as a beginner in equipments को लेना चाहिए या यूज़ करना चाहिए, बट आपके पास वो इक्विपमेंट होंगे ही नहीं, क्योंकि उन इक्विपमेंट्स को हासिल करना ही बहुत ज़्यादा हार्ड है। तो इसलिए मैं इक्विपमेंट्स के ऊपर कोई वीडियो नहीं बना रहा हूँ। तो गाइस अगर आप एक बिगनर हैं और अगर गेम से रिलेटेड कोई भी सवाल है आपके दिमाग में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है ना गाइज कि जिस भी टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए मैंने उस पर एक ऑलरेडी वीडियो बना दी है, और अगर मैंने उस पर वीडियो नहीं बनाई होगी तो मैं वीडियो बना दूंगा। तो आज की वीडियो को गाइज यहीं पे एंड करते हैं और फिर आपसे मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।